इलाहाबाद में केंद्रीय विश्वविद्यालय के छात्र संघ भवन पर सपा समर्थित छात्र नेताओं का प्रदर्शन लगातार तैतीसवें दिन भी लगातार जारी है। छात्र संघ बहाली की मांग में छात्र नेता पिछले कई महीनों से विश्वविद्यालय परिसर में धरने पर बैठे हुए हैं। विश्वव्यापी कोरोना वायरस महामारी में हुए लॉकडाउन से लेकर लगातार अनशन जारी है। मौजूदा समय में इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय का चुनाव छात्र परिषद से कराया जाता है, जिसका लगातार छात्र संगठन विरोध कर रहा है। केंद्रीय विश्वविद्यालय छात्र संघ को बैन कर छात्र परिषद की व्यवस्था पिछले वर्ष लागू की थी और छात्र परिषद के माध्यम से ही चुनाव कराया था, जो कि पूर्ण रूप से सफल रहा था। छात्र परिषद का विरोध लगातार चल रहा था। बीते कुछ महीनों से छात्र संगठन से जुड़े छात्र नेताओं ने पूर्णकालीन अनशन पर बैठे हुए हैं। अनशन स्थल पर बैठे सपा समर्थित छात्र नेताओं की मांग है कि छात्र संघ की व्यवस्था को लागू किया जाए और चुनाव कराया जाए। पूर्णकालिक अनशन पर बैठे अजय सम्राट ने कहा कि केंद्रीय विश्वविद्यालय में नए और स्थायी वाइस चांसलर आने से छात्र संघ बहाली की संभावना बन रही है। बहुत जल्द ही अनशनकारियों का एक प्रतिनिधिमंडल वाइस चांसलर से बात कर अपनी आवाज को बुलंद करेगा।
हाँ, ये कितने दिनों से आपका आंदोलन चल रहा है और क्या क्या मांग है और अभी नई वीसी आई हुई हैं तो क्या कुछ उनसे वार्तालाप हो पाई है?
देखिए, सबसे पहले नवनियुक्त कुलपति महोदया का हम लोग हार्दिक स्वागत, वंदन और अभिनंदन करते हैं, क्योंकि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पहली महिला वाइस चांसलर बनी है। हम लोग इनका स्वागत करते हैं और साथ ही साथ हम सभी समाजवादी छात्र सभा छात्र इलाहाबाद विश्वविद्यालय छात्र संघ भवन पर आज विगत 133 दिनों से पूर्णकालिक अनशन पर बैठे हुए हैं छात्र संघ बहाली को लेकर, लेकिन विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा अभी ऐसा कोई सकारात्मक रवैया देखने को नहीं मिला, इसलिए हम लोग लगातार इस आंदोलनरत हैं और आगे भी आंदोलनरत रहेंगे जब तक हमारी मांगें मानी नहीं जाती।
अच्छा, नई वाइस चांसलर अब आई हैं, क्या कुछ उम्मीद जगह है?
देखिए, अभी लगभग ये हमारा छात्र सभा का प्रतिनिधिमंडल जाएगा वीसी महोदय से मुलाकात करने, और जितने भी संगठन हैं छात्र संघ बहाली के मुद्दे पर हर संगठन वार्ता करेगा और आशा और उम्मीद है कि वाइस चांसलर जो हैं छात्रों के हित में फैसला लेंगे और छात्रों के हित में फैसला तभी हम लोग को मानेंगे जब छात्र संघ बहाल करेंगे।
गौरतलब है कि तत्कालीन वाइस चांसलर प्रोफेसर रतनलाल हंगल के कार्यकाल में छात्र संघ को बैन किया गया था और छात्र परिषद की व्यवस्था लागू की गई थी। इस बदलाव में विश्वविद्यालय का ये तर्क था कि छात्र संघ की वजह से विश्वविद्यालय के पठन पाठन के साथ साथ गुरु शिष्य परंपरा में भी बदलाव आया है, जिसको बेहतर करने के लिए छात्र परिषद लागू किया जाना अनिवार्य बताया था। Punjab Kesari टीवी के लिए प्रयागराज से सैयद रजा की रिपोर्ट।